Hello friend, welcome to my YouTube channel. तो आज जो है हम लोग Assam rifles के रिटन एग्जाम के लिए जनरल नॉलेज के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन करने वाले हैं, जो कि आपके Assam rifles के जिन भी कैंडिडेट का जो है रिटन बाकी है, चाहे वो किसी भी ट्रेड के हो, कुक के हो, बार्बर के हो, सफाई के हो या फिर कलर के हो, सभी ट्रेड के लिए ये इंपॉर्टेंट क्लास होगा आप लोग के लिए। तो इस जो है आप लोग लास्ट तक देखिएगा और इस क्लास के जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपको कराएंगे आज, उन सभी को जो है आपको याद कर लेना है। और एक और बात जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट है, आप लोग को जो है एग्ज़ाम में जो है दिवस से रिलेटेड जो है क्वेश्चन आते हैं कि कौन सा, कौन दिन को क्या मनाया जाता है, इनसे रिलेटेड जो है क्वेश्चन आपके एग्ज़ाम में पूछे जा रहे हैं। जो जितने भी एग्ज़ाम हुए हैं प्रीवियस अभी चार जनवरी को और भी जितने भी डेट में एग्ज़ाम हुए हैं उन सभी में पूछे जा रहे हैं। तो आप लोग जो है उनसे रिलेटेड जो है याद कर लीजिएगा। उनसे रिलेटेड जो दिवस से रिलेटेड जो क्वेश्चन है उनका जो है हम क्लास करा चुके हैं, आपको लिंक जो है नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहाँ से आप लोग जो है देख लीजिएगा। उन दोनों क्लास को बहुत ही इंपॉर्टेंट है, आपके एग्जाम में जरूर आएंगे उससे क्वेश्चन। तो चलिए आज का हम लोग क्लास स्टार्ट करते हैं। और एक और बात, आप लोग को इस क्लास का Pdf चाहिए, अगर आप लोग को इस क्लास का Pdf चाहिए या फिर किसी भी क्लास का Pdf चाहिए तो आप लोग हमारे टेलीग्राम ग्रुप में ज्वाइन हो सकते हैं, जिसका लिंक जो आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहां से आप लोग जाकर ज्वाइन हो जाइएगा। और अभी तक आप लोगों ने हमारे चैनल को Subscribe नहीं किए हैं तो उसको भी Subscribe कर लीजिएगा, और क्लास अच्छा लगे तो लाइक भी जरूर कीजिएगा और इस क्लास को अपने दोस्तों में भी शेयर कर दीजिएगा। चलिए क्लास को स्टार्ट करते हैं हम लोग। सबसे पहला नंबर क्वेश्चन आज का क्या है कि भारत के प्रथम मूक फिल्म कौन थी? भारत में प्रथम मूक फिल्म कौन थी, यानी कि जैसे कि जिसमें साउंड नहीं, यानी कि जो फिल्में पहले बनाई जाती थी जिसमें उसमें साउंड नहीं होती थी, बस केवल एक्टिंग होते रहता था, साउंड नहीं होती थी। तो वही ये क्वेश्चन पूछ रहा है कि भारत में प्रथम मूक फिल्म कौन थी, तो इसका उत्तर है राजा हरिश्चंद्र, फिल्म का नाम है। सेकंड नंबर क्वेश्चन में क्या है, सेकंड नंबर क्वेश्चन में है कि भारत का प्रथम परमाणु पनडुब्बी कौन है? भारत का प्रथम परमाणु पनडुब्बी कौन है, तो इसका उत्तर हो जाएगा आईएनएस चक्र। क्या है? आईएनएस चक्र जो है भारत का प्रथम परमाणु पनडुब्बी है। थर्ड नंबर क्वेश्चन में चलते हैं। थर्ड नंबर क्वेश्चन में है कि भारत, भारतीय रेल की प्रथम महिला ड्राइवर कौन है? भारतीय रेल की प्रथम महिला ड्राइवर कौन है, तो इसका उत्तर हो जाएगा सुरेखा शंकर यादव जो है भारतीय रेल की प्रथम महिला ड्राइवर है। थर्ड नंबर क्वेश्चन हो गया। अब चलते हैं फोर्थ नंबर क्वेश्चन में। फोर्थ नंबर क्वेश्चन में क्या है कि ओलंपिक में पदक पाने वाले प्रथम भारतीय महिला कौन थी, तो इसका उत्तर है कर्णम मल्लेश्वरी जो है ओलंपिक में पदक कोई मेडल पाने वाले प्रथम भारतीय महिला थी। और इन्होंने कौन सा मेडल पाया था? कांस्य पदक। ठीक, अब चलते हैं फाइव नंबर क्वेश्चन में। फाइव नंबर क्वेश्चन में क्या है कि भारत की प्रथम महिला राज्यपाल कौन थी? जो हम प्रथम करा रहे हैं, प्रथम राष्ट्रपति, प्रथम प्रधानमंत्री, राज्यपाल, इनसे रिलेटेड जो है क्वेश्चन पूछे गए थे चार जनवरी के एग्जाम में, इसलिए जो है आपके लिए ये क्लास लाए हैं। तो आप लोग जो इसको याद कर लीजिएगा सभी क्वेश्चन को। तो भारत की प्रथम महिला राज्यपाल कौन थी, तो इसका उत्तर है सरोजनी नायडू।
सिक्स नंबर क्वेश्चन में चलते हैं। सिक्स नंबर क्वेश्चन में है कि भारत के प्रथम वायुसेना अध्यक्ष कौन थे, यानी कि एयरफोर्स के चीफ जो है भारत के प्रथम कौन थे? तो इसका उत्तर हो जाएगा एयर मार्शल एस मुखर्जी जो है भारत के प्रथम वायुसेना अध्यक्ष थे। एयरफोर्स चीफ कौन थे भारत के? एयर मार्शल एस मुखर्जी थे। सेवन नंबर क्वेश्चन में, सेवन नंबर क्वेश्चन में है भारत में प्रथम मुस्लिम राष्ट्रपति कौन थे? तो इसका उत्तर हो जाएगा डॉक्टर, डॉक्टर जाकिर हुसैन भारत के प्रथम मुस्लिम राष्ट्रपति थे। और आप लोग को एक क्वेश्चन का जवाब देना है कि भारत के प्रथम राष्ट्रपति कौन थे, आपको कमेंट कर कर बताना है, कमेंट में बताना है आपको कि भारत के प्रथम राष्ट्रपति कौन थे। एट नंबर क्वेश्चन में चलते हैं। एट नंबर क्वेश्चन में है कि भारत रत्न पुरस्कार प्राप्त करने वाला प्रथम भारतीय कौन थे? भारत रत्न पुरस्कार प्राप्त करने वाले प्रथम भारतीय कौन थे? तो इसका उत्तर हो जाएगा सर्वपल्ली राधाकृष्णन। इनके जन्मदिन पर जो टीचर डे मनाया जाता है पाँच सितंबर को, तो भारत रत्न पुरस्कार प्राप्त करने वाले प्रथम भारतीय कौन थे? सर्वपल्ली राधाकृष्णन। और आप लोग को बता दें जो सर्वपल्ली राधाकृष्णन थे ये भारत के प्रथम उपराष्ट्रपति भी थे, यानी कि भारत के फर्स्ट वाइस प्रेसिडेंट भी सर्वपल्ली राधाकृष्णन थे। एट नंबर हो गया। आप चलते हैं नाइन नंबर क्वेश्चन में। नाइन नंबर क्वेश्चन में क्या है कि मिस वर्ल्ड बनने वाली, मिस वर्ल्ड बनने वाली प्रथम भारतीय महिला कौन थी? तो इसका उत्तर हो जाएगा कुमारी रीता फारिया जो है मिस वर्ल्ड बनने वाली प्रथम भारतीय महिला थी। कौन भारतीय महिला कौन थी मिस वर्ल्ड बनने वाली? कुमारी रीता फारिया। नेक्स्ट नंबर है ten number. Ten number question में है मिस यूनिवर्स, मिस वर्ल्ड पढ़ें मिस यूनिवर्स पढ़ेंगे। मिस वर्ल्ड और मिस यूनिवर्स दोनों में अंतर है, तो आप लोग कंफ्यूजन नहीं होना है। मिस यूनिवर्स बनने वाली प्रथम भारतीय महिला कौन थी? तो इसका उत्तर है सुष्मिता सेन जो है मिस, मिस यूनिवर्स बनने वाली प्रथम भारतीय महिला थी। अब चलते हैं इलेवन नंबर क्वेश्चन में। इलेवन नंबर क्वेश्चन जो है आपको हम ग्रुप में ये पूछ चुके थे क्विज के रूप में कि इलेवन नंबर क्वेश्चन में कि भारत में सबसे लंबी नदी कौन है? तो बहुत सारे कैंडिडेट जो है वो रॉन्ग आंसर दिए थे। तो आप लोग यहाँ देख लीजिए कि भारत में सबसे लंबी, भारत की सबसे लंबी नदी जो है गंगा नदी है। कौन है? गंगा नदी। ट्वेल्व नंबर क्वेश्चन में, ट्वेल्व नंबर क्वेश्चन में कि दक्षिण भारत की सबसे लंबी नदी कौन है? देख लीजिए, दक्षिण भारत की सबसे लंबी नदी कौन है? गोदावरी नदी। गोदावरी नदी जो है दक्षिण भारत की सबसे लंबी नदी है। ये भारत की सबसे लंबी नदी नदी नहीं है। भारत की सबसे लंबी नदी कौन है? गंगा नदी है। और दक्षिण भारत की सबसे लंबी नदी कौन है? गोदावरी नदी। और चलते हैं थर्टीन नंबर क्वेश्चन में। थर्टीन नंबर क्वेश्चन में है कि विश्व, विश्व की बात हो रही है, विश्व में एवरेस्ट पर चढ़ने वाली प्रथम महिला कौन थी? विश्व में एवरेस्ट पर चढ़ने वाली प्रथम महिला कौन थी? तो इसका उत्तर है जुंको तेवई। जुंको तेवई ये कहाँ की थी आपको?
जापान की। जापान की थी, जापान की कौन थी? जुंको तेबई, जो विश्व में एवरेस्ट पर चढ़ने वाली प्रथम महिला थी। और आपको बता दें कि भारत में एवरेस्ट पर चढ़ने वाली प्रथम महिला कौन थी? भारत, भारत में एवरेस्ट शिखर भारतीय महिला, भारत के बारे में बोल रहे हैं, ये तो विश्व, विश्व में सबसे प्रथम थी। भारत की बात करें तो भारत में एवरेस्ट शिखर पर पहुंचने वाली प्रथम महिला कौन थी? बछेंद्री पाल। कौन महिला की बात कर रहे हैं? बछेंद्री पाल। भारत के बता दें और विश्व में भी प्रथम कौन थी? जुंको तेबई, जो कि जापान की थी। थर्टी नंबर हो गया। फोर्टीन नंबर, फोर्टीन नंबर क्वेश्चन में है कि इंग्लैंड के प्रथम महिला प्रधानमंत्री कौन थे? इंग्लैंड की प्रथम महिला प्रधानमंत्री कौन थी? तो इसका उत्तर हो जाएगा मार्गरेट थैचर जो है इंग्लैंड के प्रथम महिला प्रधानमंत्री थी। Next number fifteen number, fifteen number question में है कि भारत में सबसे लंबा रेल मार्ग कौन है? भारत में सबसे लंबा रेल मार्ग कौन है? तो इसका उत्तर हो जाएगा डिब्रूगढ़ से कन्याकुमारी भारत में सबसे लंबा रेल मार्ग है। Sixteen number question, sixteen number question में है कि नोबेल पुरस्कार प्राप्त करने वाला प्रथम भारतीय कौन थे? नोबेल पुरस्कार प्राप्त करने वाले प्रथम भारतीय कौन थे? तो इसका उत्तर हो जाएगा रविन्द्रनाथ ठाकुर ने, रविन्द्रनाथ ठाकुर थे जिन्हें प्रथम नोबेल पुरस्कार मिला था भारतीय। Seventeen number question, seventeen number question में है कि भारत का प्रथम विश्व विश्वविद्यालय कौन है? भारत का प्रथम विश्वविद्यालय कौन है? तो इसका उत्तर हो जाएगा नालंदा विश्वविद्यालय जो कि बिहार में स्थित है। कहाँ है? बिहार में। भारत का प्रथम विश्वविद्यालय कौन है? नालंदा विश्वविद्यालय। Eighteen number question, eighteen number question में है विश्व में सबसे बड़ी झील कौन है? विश्व में सबसे बड़ी झील कौन है? तो इसका उत्तर हो जाएगा कैस्पियन सागर, जो कि कहाँ है? रूस में है। आपके एग्जाम में एक क्वेश्चन पूछे गए थे चार जनवरी को, विश्व की सबसे लंबी नदी कौन है? तो वो कौन है? लंबी की बात हो रही है तो नील नदी। नील नदी जो है वो कहाँ है? मिस्र में है। कहाँ है? मिस्र में है नील नदी। दुनिया की सबसे लंबी नदी है नील नदी। और दुनिया की सबसे बड़ी झील कौन है? बड़ी की बात हो रही है, लंबी नहीं। बड़ी झील कौन है? कैस्पियन सागर। कहाँ है? रूस में। आपको सभी क्लियर कर दिए। Nineteen number, nineteen number question में है कि विश्व में सबसे बड़ी ताजे पानी की झील कौन है? अभी हम लोग पढ़ रहे हैं कि सबसे बड़ी झील कौन है, अब हम पढ़ रहे हैं कि सबसे बड़ी ताजे पानी की झील कौन है। तो इसका उत्तर हो जाएगा सुपीरियर झील, जो कि अमेरिका में है। सुपीरियर झील जो है, सुपीरियर झील आपको सबसे बड़ी झील है, ताजे पानी की सबसे बड़ी झील है। कहाँ है ये? अमेरिका में है। तो 19 नंबर भी आपको क्लियर हो गया। आप चलते हैं 20 नंबर में। 20 नंबर क्वेश्चन में है कि भारत में सबसे ऊंचा बांध कौन है? भारत में सबसे ऊंचा बांध कौन है? तो इसका उत्तर हो जाएगा टेहरी बांध। टेहरी बांध जो है भारत में सबसे ऊंचा बांध है और ये कहाँ स्थित है? उत्तराखंड में। अब इसकी ऊंचाई की बात कर लें तो ऊंचा बांध जो भारत में सबसे बड़ा, सबसे ऊंचा बांध कौन है? टेहरी बांध है। और इसकी ऊंचाई की बात करें तो दो सौ साठ पॉइंट पाँच, दो सौ साठ पॉइंट पाँच मीटर जो है ये ऊंचा है, भारत में सबसे ऊंचा बांध। अब एक और आपको बता दें कि भारत में सबसे लंबा बांध कौन है? तो हीराकुंड बांध है। कौन है? हीराकुंड बांध। हीराकुंड बांध जो है भारत में सबसे लंबा बांध है और ये कहाँ है? उड़ीसा में है। और इसकी जो लंबाई की बात कर ले तो 26 किलोमीटर जो है हीराकुंड, हीराकुंड बांध की जो है वो लंबाई है। हीराकुंड बांध जो है भारत, भारत की सबसे, भारत में सबसे लंबा बांध है हीराकुंड बांध। कहाँ स्थित है? उड़ीसा में। और भारत में सबसे ऊंचा बांध कौन है? टेहरी बांध, जो कि उत्तराखंड में स्थित है। और इसका ऊंचाई की बात करें तो 260.5 मीटर है। तो 20 नंबर हो गया। और इसमें जितने सारे बताए बात आप लोगों को समझ में आ गया, और जो बात बताएं उन सभी को याद भी कर लेना है। अब चलते हैं 21 नंबर में। 21 नंबर में है विश्व में सबसे बड़ी नदी कौन है? विश्व में सबसे बड़ी नदी कौन है? सबसे बड़ी की बात कर रहे हैं, सबसे लंबी और बड़ी में अंतर होता है। तो लंबी आपको बताएं कि नील नदी है जो कि मिस्र में है, और विश्व में सबसे बड़ी नदी जो है वो अमेजन नदी है, और ये कहाँ है? दक्षिण अमेरिका में। ये जो अमेजन नदी है ये चौड़ाई व चौड़ाई के दृष्टि से जो है इसकी बात की जा रही है कि सबसे बड़ी नदी ये है। और सबसे लंबी नदी की बात करें, लंबी और बड़ी में अंतर होता है, तो आप लोग जो है कंफ्यूजन नहीं करना है कि सबसे लंबी नदी कौन है? नील नदी जो कि मिस्र में है, और सबसे बड़ी नदी अमेजन नदी जो कि दक्षिण अमेरिका में है। अब चलते हैं 22 नंबर क्वेश्चन में। 22 नंबर क्वेश्चन में है रेड क्रॉस का मुख्यालय कहाँ स्थित है? ये क्वेश्चन आपको हो सकता है करा चुके हैं, तो यहाँ देख लीजिए दोबारा फिर से। उत्तर हो जाएगा जिनेवा। रेड क्रॉस का मुख्यालय कहाँ स्थित है? जिनेवा में। अब चलते हैं 23 नंबर क्वेश्चन में। आप लोग जो है, जो हम आप लोग को बोले ना कि दिवस से रिलेटेड कि कौन कौन, जैसे कि पर्यावरण दिवस, युवा दिवस, बहुत सारे दिवस है, ये सब दिवस कब मनाए जाते हैं, तो इन इनसे रिलेटेड जो है आपको क्वेश्चन जो है आपको हम करा चुके हैं, जिसका वीडियो जो है आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहाँ से आप लोग जाकर देख लीजिए। बहुत ही इंपॉर्टेंट है, आपके एग्जाम में पूछे गए थे 4 जनवरी के एग्जाम में, तो आप लोग के एग्जाम में पूछे जा सकते हैं, तो प्लीज़ आप लोग देख लीजिएगा। 23 नंबर में है ईरान के संसद का क्या नाम है, तो इसका उत्तर हो जाएगा मजलिस। ईरान के संसद का क्या नाम है? मजलिस। 24 नंबर क्वेश्चन में, 24 नंबर क्वेश्चन में है कि भारत की सबसे बड़ी मीठे पानी की झील कौन है? भारत की बात कर रहे हैं कि भारत की सबसे बड़ी मीठे पानी की झील कौन है, तो इसका उत्तर हो जाएगा बुलर झील। बुलर झील आपका, आपका कहाँ है, आपको कमेंट करके बताना है कि बुलर झील जो है कहाँ स्थित है? भारत में। भारत के किस राज्य में स्थित है बुलर झील? और बुलर झील जो है भारत की सबसे बड़ी मीठे पानी की झील है, आपको बता दिए।
25 नंबर क्वेश्चन में चलते हैं। 25 नंबर क्वेश्चन में है, विश्व में प्रथम संविधान निर्माण करने वाला देश कौन है? विश्व में प्रथम संविधान निर्माण करने वाला देश कौन है? तो इसका उत्तर हो जाएगा अमेरिका। 26 नंबर क्वेश्चन, 26 नंबर क्वेश्चन में है, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के प्रथम अध्यक्ष कौन थे? भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के प्रथम अध्यक्ष कौन थे? तो इसका उत्तर हो जाएगा व्योमेश चंद्र बनर्जी जो है भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के प्रथम अध्यक्ष थे। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना कब हुई थी? 1885। आप लोग को ये बता चुके हैं। 27 नंबर में अब चलते हैं। <clears throat> आपको एक क्वेश्चन के साथ साथ जो भी हमको दिमाग में आ रहा है कि इससे रिलेटेड आपको बताया जाए तो आपको बता रहे हैं। <clears throat> 27 नंबर, भारत में प्रथम बोलती फिल्म कौन थी? तो इसका उत्तर है आलम आरा। आपको जो है जो मुख्य फिल्म के बारे में बता दिए कि कौन मुख्य फिल्म थी, यानी कि बोला नहीं जाता था, फिर उसके बाद बोलती फिल्म भी बनाया जाने लगा। तो भारत में प्रथम बोलती फिल्म आलम आरा। अब चलते हैं 28 नंबर क्वेश्चन में। 28 नंबर क्वेश्चन में है, ज्ञानपीठ पुरस्कार से सम्मानित प्रथम व्यक्ति कौन थे? ज्ञानपीठ पुरस्कार से सम्मानित प्रथम व्यक्ति कौन थे? तो इसका उत्तर हो जाएगा श्री शंकर कुरूप जो है ज्ञानपीठ पुरस्कार से सम्मानित प्रथम भारतीय व्यक्ति थे। अब चलते हैं 29 नंबर क्वेश्चन में। 29 नंबर क्वेश्चन में है कि भारत रत्न से सम्मानित प्रथम विदेशी नागरिक कौन थे? भारत रत्न से सम्मानित प्रथम विदेशी नागरिक कौन थे? तो इसका उत्तर हो जाएगा खान अब्दुल गफ्फार खान, जो कि भारत रत्न से सम्मानित विदेशी नागरिक थे। अब चलते हैं 30 नंबर क्वेश्चन में। आज हम लोग का last question 30 number question. 30 number question में है कि भारत के प्रथम लोकसभा अध्यक्ष कौन थे? भारत के प्रथम लोकसभा अध्यक्ष कौन थे? तो इसका उत्तर हो जाएगा गणेश वासुदेव मावलंकर जो है भारत के प्रथम लोकसभा अध्यक्ष थे। तो हम लोग जो है टोटल 30 क्वेश्चन किए जो कि आपके एग्जाम में आ सकते हैं। Assam rifles के जितने भी ट्रेड हैं, कुक, बार्बर, सफाई, क्लर्क, सभी के आपके जो एग्ज़ाम होंगे उनमें आने की चांसेज हैं। तो आप लोग जो है इन सभी क्वेश्चन को याद कर लीजिए, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। आप लोग को बोले कि दिवस से रिलेटेड जितने भी क्वेश्चन हम कराए हैं आप लोग को उन सभी से याद कर लीजिए, जिसका लिंक जो आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा वीडियो का, वहाँ से आप लोग देख लीजिए, सभी को याद कर लीजिए। उसका पीडीएफ जो है आप लोग को ग्रुप में डाल चुके हैं और इस क्लास का पीडीएफ जो है आपको ग्रुप में डाल दिया जाएगा। तो आप लोग जो लोग ग्रुप में नहीं हमारे टेलीग्राम ग्रुप में ज्वाइन हुए हैं वहाँ पर जाकर ज्वाइन हो जाइए, जिसका लिंक जो आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और भी कोई प्रॉब्लम हो तो आप लोग हमें कमेंट करके पूछ सकते हैं या फिर टेलीग्राम पर मैसेज कर सकते हैं। और अभी तक आप लोगों ने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिएगा। क्लास अच्छा लगे तो लाइक कीजिएगा और अपने दोस्तों में इस क्लास को शेयर कीजिएगा जिसको भी इस क्लास का ज़रूरत होगा। तो चलिए मिलते हैं आप लोग से नेक्स्ट क्लास में। जय हिंद, वंदे मातरम।